राज्य सरकार के साइंस और टेक्नोलॉजी विभाग द्वारा आयोजित सेमिकॉन कॉन्फ्रेंस 2024 के उद्घाटन समारोह में हमारे साथ मंच पर उपस्थित टीईसीसी के director general Shri Homer Chang, Cube Investment के चेयरमैन श्री अरुण मुरुगप्पन, टीईपीएल के सीईओ श्री रणधीर ठाकुर, माइक्रोन के senior vice president Shri Gurusharan Singh, Gujarat राज्य के मुख्य सचिव श्री राजकुमार जी, केंद्रीय सचिव श्री एस कृष्णन, अधिक मुख्य सचिव श्री जेपी गुप्ता जी, अग्र सचिव श्रीमती मोना खंदार, आमंत्रित सभी महानुभाव, प्रेस मीडिया के मित्रों, आप सभी को मेरा नमस्कार। वैश्विक नेता और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई के मार्गदर्शन में गुजरात और पूरा देश लगभग हर क्षेत्र में विकास के नए आयाम छू रहा है। प्रधानमंत्री जी के विकास के इन आयामों में semiconductor, artificial intelligence, machine learning, drone technology के महत्व को भी मद्देनजर रखा है। इस कड़ी में आज आज आयोजित Gujarat semi connect conference right job at right time है, ये मेरा स्पष्ट मानना है। आप सभी को इस कॉन्फ्रेंस में गुजरात की धरती पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम सभी को यह विश्वास है कि प्रधानमंत्री जी का तीसरा कार्यकाल भारत को विश्व की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनाने की दिशा में यह कॉन्फ्रेंस का आयोजन उपयुक्त है। यह प्रधानमंत्री जी के कुशल नेतृत्व का ही परिणाम है कि हमारा देश ने पिछले कुछ सालों में इलेक्ट्रॉनिक्स और मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में अपनी एक्सपर्टाइज और अपनी क्षमता को साबित किया है। आज 33 करोड़ से अधिक मोबाइल यूनिट्स का प्रोडक्शन भारत में हो रहा है। आज दुनिया को reliable trusted chip supply chain की भी जरूरत है। इस दिशा में आगे बढ़ते हुए प्रधानमंत्री जी ने पिछले साल सेमीकंडक्टर सेक्टर में भारत को आत्मनिर्भर बनाने का संकल्प व्यक्त किया था। इस सेक्टर में हाई स्पीड ग्रोथ हासिल करने के लिए भारत सरकार ने इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन शुरू किया है। प्रधानमंत्री जी ने जब भी राष्ट्र विकास का कोई संकल्प या विजन दिया है तो उसे फलीभूत बनाने में गुजरात हमेशा सबसे आगे रहा है। सेमीकंडक्टर सेक्टर में गुजरात की बढ़ती उपलब्धियां इसका जीता जागता उदाहरण है। गुजरात देश का पहला राज्य है जिसने 2022 में सेमीकंडक्टर सेक्टर के लिए डेडिकेटेड सेमीकंडक्टर पॉलिसी लागू की है। इस नीति के लागू होने के कुछ ही महीने में माइक्रोन कंपनी ने गुजरात में सेमीकंडक्टर चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने का निर्णय किया और हमने मात्र एक सप्ताह में सप्ताह के भीतर ही माइक्रोन कंपनी को सानंद में लैंड अलॉटमेंट करके अपनी इस प्रतिबद्धता का उदाहरण प्रस्तुत किया। भारत की सबसे पहली ग्रीनफील्ड स्मार्ट सिटी धोलेरा में सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग के लिए प्लग एंड प्ले की सुविधा भी उपलब्ध है। इस सुविधा का लाभ लेते हुए टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स और ताइवान की अग्रणी कंपनी पीएसएमसी युक्त संयुक्त रूप से भारत के पहले कॉमर्शियल सेमीकंडक्टर फैब को धोलेरा एसआईआर में स्थापित कर रही है। इस तरह साणंद में सेमीकंडक्टर सेक्टर से जुड़ी ओएसएसटी फैसिलिटी को भी सीजी पावर कंपनी द्वारा स्थापित किया जा रहा है। मुझे पूरा विश्वास है कि अगले कुछ ही महीनों में एक मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत की प्रतीक देश की पहली सेमीकंडक्टर चिप का प्रोडक्शन गुजरात में शुरू हो जाएगा। ये हमारे लिए गौरव की और खुशी की बात है कि भारत में सेमीकंडक्टर सेक्टर में इन्वेस्ट करने वाले 80% से अधिक इन्वेस्टर्स ने गुजरात में अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने की इच्छा जताई है। गुजरात में इन्वेस्टमेंट के लिए इच्छुक सभी इन्वेस्टर्स का गुजरात में मैं स्वागत करता हूं। हमारी सरकार आपको हर संभव मदद के लिए तैयार है। सेमीकंडक्टर इंडस्ट्रीज का सबसे अधिक फायदा हमारे देश के युवाओं को होने वाला है। आज हमारे देश में सेमीकंडक्टर और इससे संबंधित क्षेत्रों में कौशल्य विकास और स्टार्टअप के नए-नए आयाम के अवसर खुल रहे हैं। इन सभी विशाल संभावनाओं को ध्यान में रखते हुए गुजरात सेमीकंडक्टर सेक्टर में हाईटेक मैन पावर तैयार करने की दिशा में तेजी से काम कर रहा है। प्रधानमंत्री जी ने 2047 तक विकसित भारत बनाने का संकल्प लिया है। आत्मनिर्भरता के मंत्र के साथ गुजरात भी 2047 तक विकसित गुजरात बनने के लिए प्रतिबद्ध है। मुझे पूरा विश्वास है कि प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा और मार्गदर्शन में सेमीकंडक्टर सेक्टर में हम अप्रतिम ग्रोथ हासिल करेंगे। आइए हम सब साथ मिलकर सेमीकंडक्टर और इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में भारत को ग्लोबल डेस्टिनेशन बनाने के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई के सपने को साकार करें और सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम को अधिक मजबूत करें। इस कॉन्फ्रेंस की सफलता की शुभकामनाओं के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय जय गरवी गुजरात।
माननीय मुख्यमंत्री श्री, आपके प्रेरणादायक संबोधन, आपके समर्थन एवं आपकी मानक उपस्थिति के लिए हम भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। Ladies and gentlemen, this brings us to the conclusion of the inaugural session of the Gujarat Semiconnect Conference 2024. We appreciate your presence and participation in making this event a grand success. Let's thank one more time to Shri Bhupendra Bhai Patel, Honorable Chief Minister of Gujarat, Shri Rajkumar, Chief Secretary.